सो हेलो दोस्तों दोस्तों आप सभी भी अपने चैनल के लिए एक अच्छा सा प्रोफेशनल सा बैनर बनाना चाहते हो तो आपने सही वीडियो पर क्लिक किया है गाइस। आज की इस वीडियो में मैं आपको यही सिखाने वाला हूँ ओनली पाँच मिनट के अंदर गाइस आप लोग कुछ इस टाइप का बैनर अपने चैनल के लिए कैसे क्रिएट कर सकते हो। तो वीडियो को एंड तक देखना एंड वैल्यू यार चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा के ऑल पे सेलेक्ट कर देना। मैं आपके लिए ऐसी हेल्पफुल एंड इंपॉर्टेंट वीडियो लाता रहता हूँ गाइस। तो चलिए वीडियो को करते हैं स्टार्ट।
दोस्तों अपने फ़ोन से प्रोफेशनल बैनर बनाने के लिए आपको एक एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी जिसका नाम है पिक्सल ऐप। सिंपली अपने पिक्सल ऐप एप्लीकेशन को ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे राइट साइड में आपको थ्री डॉट का ऑप्शन मिलेगा, सिंपली इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आप लोगों को इमेज साइज पर क्लिक करना है और यहाँ से कस्टम पर क्लिक करके यूट्यूब चैनल बैनर सेलेक्ट करके इसको ओके कर देना है। इतना हो जाने के बाद सिंपली आपको क्या करना है, यहाँ से न्यू टेक्स्ट को डिलीट कर देना है। डिलीट कर देने के बाद दोस्तों आपको प्लस वाले आइकन पर क्लिक करना है, यहाँ से फ्रॉम गैलरी पे जाना है और ये वाला आपको बैकग्राउंड ले लेना है। दोस्तों ये बैकग्राउंड मैंने खुद अपने हाथों से बनाया है, तो दोस्तों आप लोग प्लीज़ सपोर्ट कीजिए, मैं आपके लिए ऐसी ये वीडियो लाता रहूँगा। तो सिंपली दोस्तों आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पर थर्ड नंबर वाले पे आना है और आप लोगों को यहाँ पर रिलेटिव साइज का ऑप्शन में सिंपली इस विथ को हंड्रेड कर देना है। हंड्रेड करने के बाद दोस्तों यहाँ से ओके कर देना है। ओके करने के बाद दोस्तों आप लोगों को क्या करना है, प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना है और इसको लॉक कर देना है। दोस्तों इसको यहाँ पे लॉक करने के बाद प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना है और यहाँ से फ्रॉम गैलरी पे जाना है और दोस्तों आप लोगों को ये वाला पीएनजी ले लेना है। इसको पीएनजी लेने के बाद सिंपली दोस्तों इसका भी रिलेटिव साइज को यहाँ पे हंड्रेड कर देना है एंड इसको भी लॉक कर देना है। दोस्तों हमारा इतना काम हो चुका है। अब दोस्तों हम लोगों को यहाँ पे फोटो ऐड करना है अपना, तो सिंपली प्लस वाले आइकन पे क्लिक करेंगे और फ्रॉम गैलरी पे जाके अपना यहाँ से फोटो ऐड कर लेंगे। आप लोग जो भी फोटो आप लोग लगाना चाहते हो सिंपली आप लोग उस फोटो को यहाँ पे ऐड कर लेना है। इसका साइज़ को अच्छी तरीके से यहाँ पे मैं छोटा कर देता हूँ। इसके बाद इस फोटो को भी यहाँ से लॉक कर देंगे। दोस्तों हमारा इतना काम हो चुका है। अब हम लोग अपने चैनल का यहाँ पे नाम लिखेंगे, अपना टेक्स्ट लिखेंगे। तो सिंपली प्लस वाले आइकन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे टेक्स्ट पे जाएंगे और अपना चैनल का नाम लिख देना है। मैं अपना चैनल का नाम लिख देता हूँ यहाँ पे tech vipul world. दोस्तों इतना लिखने के बाद सिंपली आपको क्या करना है, यहाँ से अपना फ़ॉन्ट का कलर चेंज करना है। सिंपली दोस्तों मैं इसको फ़ॉन्ट का कलर यहाँ पे कर देता हूँ। दोस्तों मैं इसका फ़ॉन्ट का कलर येलो कर देता हूँ। येलो करने के बाद दोस्तों आप लोगों को फ़ॉन्ट वाले पे जाना है और यहाँ पर माई फ़ॉन्ट पे जाकर ये वाला फ़ॉन्ट आपको सिलेक्ट कर लेना है। दोस्तों ये वाला फ़ॉन्ट सेलेक्ट करने के बाद इसका साइज को कुछ इस टाइप से बड़ा कर लेंगे हम लोग यहाँ से। एंड दोस्तों इसमें आपको क्या करना है, इसमें आपको शैडो ऐड करना है। शैडो ऐड करने के बाद आप लोगों को यहाँ पे ब्राइटनेस को आप लोग हल्का सा दस ग्यारह कर देना है। इसके बाद इसको ओके कर देना है। ओके करने के बाद सिंपली इसको भी यहाँ से लॉक कर देना है। दोस्तों इतना हो जाने के बाद आपको यहाँ पे प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना है, वहाँ पे टेक्स्ट वाले पे जाना है। दोस्तों आप लोगों को क्या करना है, अपना जो भी चैनल आप लोग जिस अपने चैनल पे जिस भी कैटेगरी का वीडियो अपलोड करते हो सिंपली आपको यहाँ पे अपलोड कर यहाँ पे लिख देना है। तो दोस्तों मेरा टेक कैटेगरी का चैनल है तो सिंपली यहाँ पे मैं लिख देता हूँ यूट्यूब टिप्स। एंड दोस्तों इसके करने के बाद सिंपली आपको ये वाला सिंबल देना है। इसके बाद दोस्तों आप लोग यहाँ पे लिख देना है, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ अनबॉक्सिंग। इसके बाद दोस्तों फिर से यहाँ पे कर देता हूँ एंड इस पर लिख देता हूँ यहाँ पे ट्यूटोरियल। दोस्तों इसको यहाँ पे मैं इतना लिख दिया हूँ, आप लोग अपने चैनल के कैटेगरी के हिसाब से लिख देना है। इसको लिखने के बाद दोस्तों आप लोगों को क्या करना है, इसका कलर को वाइट ही रहने देना है। आप लोगों को फॉन्ट में जाना है और यहाँ पे माई फॉन्ट में जाकर यहाँ पे सबसे पहले दोस्तों आपको ये फॉन्ट को सिलेक्ट कर लेना है। इस फॉन्ट को सिलेक्ट करने के बाद इसका साइज को कुछ इस टाइप से छोटा करना है और यहाँ पे नीचे की साइड यहाँ पे लगा देना है। दोस्तों इतना हो जाने के बाद इसको भी यहाँ से लॉक कर देंगे। दोस्तों हमारा काम इतना हो चुका है। अब दोस्तों आप लोगों को क्या करना है, प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना है, फ्रॉम गैलरी पे जाना है और यहाँ पे इंस्टाग्राम का ऐप पे यहाँ पे एक लोगो ले लेना है। इसको लोगो ले लोगो लेने के बाद इसको साइज को इस तरह से छोटा करेंगे। दोस्तों आप लोगों को इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद इसको यहाँ, यहाँ पे जूम करना है। अच्छे तरीके से मैं इसको जूम कर देता हूँ। इसके बाद इसको बंद कर देंगे एंड इसके इंस्टाग्राम साइज को अच्छी तरीके से छोटा करेंगे। एंड दोस्तों आपको लोगों को क्या करना है, टेक्स्ट वाले पे जाना है और अपना इंस्टाग्राम का आईडी का यहाँ पे नाम लिख देना है। दोस्तों मैं यहाँ पे कुछ भी यहाँ पे लिख देता हूँ, जैसे अपने चैनल का नाम लिख देता हूँ। यहाँ पे लिखने के बाद दोस्तों आप लोगों को कलर को वाइट ही रहने देना है। फॉन्ट में जाकर सिंपली वही फॉन्ट को यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। इतना करने के बाद इसको साइज को अच्छी तरीके से यहाँ पे छोटा करेंगे। मैं इसको अच्छी तरीके से कर देता हूँ इसको। दोस्तों इतना हो जाने के बाद सिंपली आपको क्या करना है, इस दोनों को लॉक कर देना है। लॉक करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, फिर से इसी पे क्लिक करना है एंड दोस्तों इसके यहाँ पे जूम आउट कर देना है। इतना हमारा हो जाने के बाद दोस्तों आप लोगों के आप लोग देख सकते हो इधर हमारा कितना ज़्यादा बैनर अच्छे तरीके से बन गया है। दोस्तों इसमें और भी एक काम है, सिंपली आपको क्या करना है, प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना है, यहाँ से फ्रॉम गैलरी पे जाना है। यहाँ पे जाने के बाद दोस्तों आप लोगों को ये वाला पीएनजी ले लेना है। ये वाला पीएनजी लेने के बाद इसका साइज को हम लोग छोटा करेंगे इसको ऐसे एंड दोस्तों इसको यहाँ पे लगा देना है। इसको लगाने के बाद दोस्तों सिंपली इसको यहाँ से कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद दोस्तों आपको थर्ड नंबर पे आना है और यहाँ पे क्रॉप पे क्लिक करना है एंड दोस्तों इस पे क्लिक करना है, एक बार इस पे क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों आप लोगों को यहाँ पे ऐसा रोटेट हो जाएगा। सिंपली दोस्तों आपको यहाँ पे साइड में लगा देना है एंड इसका कलर में जाना है। इसका कलर इनेबल करके इसको कलर को यहाँ पे येलो कर देना है। येलो करने के बाद आप लोग देख सकते हो दोस्तों हमारा कितना ज़्यादा थंबनेल अच्छे तरीके से यहाँ पे बन चुका है। सिंपल दोस्तों लेयर वाले पे क्लिक करना है, यहाँ पे दोनों को लॉक कर देना है और इसको यहाँ पे हटा देना है, इसको रिमूव कर देना है। रिमूव करने के बाद दोस्तों थ्री डॉट वाले आइकन पे क्लिक करना है और यहाँ पे एक्सपोर्ट इमेज पर जाना है और कस्टम पे क्लिक करके अल्ट्रा में इसको सेव कर लेना है। दोस्तों I hope कि ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल अपना तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा के ऑल पर सेलेक्ट कर देना है एंड एक प्यारा सा कमेंट कर देना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक ले बाय बाय दोस्तों।